नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। तो दोस्तों BSTC college allotment 2023 की पहली लिस्ट को लेकर इतना समय क्यों लग रहा है? आखिर पंजीकरण शिक्षा विभाग की तरफ से लिस्ट को जारी क्यों नहीं किया जा रहा है? क्या आचार संहिता के बाद दिसंबर के बाद जो BSTC की पहली लिस्ट जारी होगी? फर्स्ट लिस्ट में इतना समय क्यों लग रहा है? रिपोर्टिंग कैलेंडर आपका कब जारी होगा? क्योंकि दोस्तों जैसी आपकी लिस्ट आती है उसके बाद रिपोर्टिंग आपसे कराई जाती है, उसके लिए आपको समय दिया जाता है। अब काफ़ी सारे स्टूडेंट मेरे को कमेंट भी कर रहे हैं कि सर आचार संहिता यानी कि जो तीन दिसंबर को चुनाव के नतीजे आएँगे उसके बाद ही आपकी लिस्ट जारी होगी, पहली लिस्ट। ऐसा नहीं है, आचार संहिता के बाद लिस्ट नहीं आएगी, बल्कि अगले दो से तीन दिन के अंदर कभी भी लिस्ट जारी हो सकती है। दोस्तों बोर्ड की तरफ से भी ये कहा गया था कि लिस्ट तैयारी का कार्य पूरा कर लिया गया है, रिपोर्टिंग कैलेंडर का कार्य यहाँ पर अभी पूरा नहीं हुआ है, इसलिए थोड़ा समय लग रहा है। पंजीकरण शिक्षा विभाग राजस्थान बीकानेर की जो ऑफिशियली वेबसाइट है दोस्तों उसको भी अपडेट किया गया है शाम को, और जो अपडेट आई थी कल देख सकते हैं, सचिव से जो बात हुई उनका कहना है कि अभी हमारा शेड्यूल कैलेंडर तैयार नहीं हुआ है, यानी कि जो रिपोर्टिंग का कैलेंडर है वो तैयार नहीं हुआ है। वैसे दोस्तों आपकी जो लिस्ट है वो तैयार हो चुकी है, लिस्ट तभी जारी होगी जब शेड्यूल कैलेंडर जारी किया जाएगा। डीएलएड कॉलेज में प्रवेश सीट का इंतजार है दोस्तों, सीट आवंटन का, और बोर्ड की तरफ से दो दिन पहले भी कहा गया था कि एक या दो दिन में इसकी प्रक्रिया पूरी करके लिस्ट जारी कर देंगे। तो सीट आवंटन की तैयारी दोस्तों लगभग पूरी हो चुकी है, रिपोर्टिंग कैलेंडर तो तैयार किया जा रहा है, इसलिए थोड़ा समय लग रहा है, लेकिन आचार संहिता के बाद ये लिस्ट आएगी, दिसंबर में लिस्ट आएगी, ये पूरी तरह गलत है, ऐसा नहीं है, इतना लेट नहीं आएगी दोस्तों, क्योंकि इसके बाद सेकंड लिस्ट भी जारी होती है, थर्ड लिस्ट भी जारी होती है। अगर इतना लेट सेशन को किया जाएगा तो BSTC की जो क्लासेस हैं काफ़ी लेट हो जाएंगी, इसीलिए BSTC की जो फर्स्ट लिस्ट है दोस्तों अगले दो से तीन दिन के अंदर कभी भी जारी हो सकती है, आज भी जारी हो सकती है दोस्तों, इसकी कोई भी डेट नहीं है, फिक्स डेट, बोर्ड कभी भी जारी कर सकता है, आज कल या दो दिन के अंदर कभी भी लिस्ट जारी कर सकता है। फर्स्ट लिस्ट इक्कीस हज़ार सीटों पर जारी होगी। जी हाँ दोस्तों, छब्बीस हज़ार में से इक्कीस हज़ार सीटों पर फर्स्ट लिस्ट है वो बोर्ड के द्वारा जारी की जाएगी। फर्स्ट लिस्ट आने के बाद दोस्तों आपको रिपोर्टिंग के लिए समय दिया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये आपको फ़ीस जमा करानी होगी, कॉलेज की जो फीस रहती है दोस्तों। उसके बाद आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे, प्लस आपको कॉलेज में भी जाना होगा। इस प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पर रिपोर्टिंग करानी होती है। इसके बाद आपको एडमिशन स्लिप दी जाएगी और एडमिशन स्लिप मिलने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर जो एडमिशन है वो पक्का हो जाएगा और क्लासेज आपकी अगले दस दिन के अंदर स्टार्ट हो जाएंगी। तो BSTC की जितनी भी छात्र यहाँ पर दोस्तों तैयारी कर रहे हैं, नेक्स्ट यहाँ पर दोस्तों जो BSTC आयोजित होने वाला है, जिनको लगता है कि इस बार सिलेक्शन नहीं हो पाया, वो अपनी तैयारी करते हैं क्योंकि इस बार एग्जाम जल्दी होगी। इस बार आपकी एग्जाम अप्रैल तक कंडक्ट हो जाएगी दोस्तों। जितने भी छात्र हैं जिनका BSTC में उनको लगता है कि इस बार सिलेक्शन नहीं हो पाएगा, वो अपनी तैयारी अभी से करना स्टार्ट करते हैं। और जिन छात्रों को एक लाख बीस हज़ार छात्रों में से, क्योंकि सभी छात्रों को एक लाख बीस हज़ार में से कॉलेज नहीं मिलेगी, क्योंकि सीटों की संख्या मात्र छब्बीस हज़ार है, तो एक लाख बीस हज़ार में से सिर्फ छब्बीस हज़ार छात्रों को ही कॉलेज मिलेगी। बाकी के छात्र के लिए मैं यहाँ पर दोस्तों, हालांकि मुझे उम्मीद है कि आपको कॉलेज मिल जाएगी, लेकिन फिर भी अपनी तैयारी करते रहें क्योंकि इस बार BSTC का एग्जाम जल्दी आयोजित करवाया जाएगा। पिछले तीन साल से काफ़ी लेट एग्जाम हो रहा है। तो दोस्तों ये है अपडेट आपकी पंजीकरण शिक्षा विभाग राजस्थान बीकानेर की तरफ से। लिस्ट किसी भी समय जारी हो सकती है। फर्स्ट लिस्ट की Cut-OFF मैंने आपको पहले ही बता दी है। और दोस्तों जैसी लिस्ट आती है तो मैं आपको लाइव आकर अपडेट भी करूंगा। सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।